Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 19। How many cubic metres of earth must be dug out to sink a well 21 metre deep and 6 metre diameter. मतलब कह रहा है कि एक कितना मतलब वॉल्यूम, कितना मतलब cubic metres of earth निकाला जाए, मतलब डग आउट मतलब खोदा जाए, खोद करके बाहर निकाला जाए एक वेल से। ये जो है कुआँ है, एक वेल है, जहाँ से मिट्टी कितने निकाली जाए, ये बोल रहा है कि कितना मतलब इसमें मीटर क्यूब जो है वॉल्यूम निकाला जाएगा अर्थ मिट्टी, ठीक है, कि यहाँ ये जो वेल है वो सिंक हो जाए। सिंक होने का मतलब क्या? सिंक होने का मतलब कि इसमें पानी आ जाए। यहाँ से जो है नहीं होता है, जब जब हम लोग कुआँ खोदते हैं तो नीचे से पानी आने लगता है, ठीक है। तो मतलब कह रहा है कि 21 मीटर डीप जाने पर ये वाटर जो है इसमें से आने लग रहा है, तो कितना मतलब इसमें से वॉल्यूम ऑफ अर्थ जो है बाहर निकाला गया है, कितना मीटर क्यूब, ये पूछा हुआ है। 21 मीटर डीप जा रहे हैं और diameter कितना खोद रहे हैं, 6 मीटर diameter का, मतलब ये पूरा diameter जो है इतना दिया हुआ है 6 मीटर, ठीक है। तो यहाँ से हम रेडियस निकाल लेंगे और ये हाइट दिया हुआ है, तो हम लोग यहाँ पे एक्चुअली क्या पूछ रहे हैं ना, वॉल्यूम पूछ रहा है कि कितना volume of earth must be dug out. Okay, solution यहाँ पर हम डायरेक्टली निकाल लेंगे कि volume of volume of earth dug out is equal to volume of well. तो वॉल्यूम ऑफ वेल जो होगा वो वॉल्यूम ऑफ सिलेंड्रिकल वेल होगा, मतलब सिलेंडर सिलेंडर के शेप का ये है वेल, तो इसका जो होता है pi r square h, directly लगा लीजिए यहाँ पर और यहीं पे सॉल्व करेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। तो twenty seven into r square means, r square means हो जाएगा सिक्स का हाफ मीन्स थ्री का whole square into h, h means height twenty one metre. तो यहाँ पर सॉल्व करते हैं तो देखिए सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो हो जाएगा ट्वेंटी टू मल्टीप्लाइड बाई, ये देखिए थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा, इंटू यहाँ पर थ्री बचा है, कितना हो जाएगा नाइन थ्री जा twenty seven means twenty two multiplied by twenty seven, तो ट्वेंटी सेवन में मल्टीप्लाई कर देंगे ट्वेंटी टू से, सेवन टू जा फोर्टीन हो जाएगा, फोर्टीन का फोर हो जाएगा, वन कैरी ओवर, और यहाँ देखिए ऐसे मल्टीप्लाई करिए, टू टू जा फोर एंड सेवन टू जा fourteen, fourteen and four, fourteen and four eighteen, eighteen one nineteen, nineteen का नाइन, वन कैरी ओवर, और यहाँ पर मल्टीप्लाई करिए ऐसे ऐसे टू टू जा four one five, five hundred sorry five hundred ninety, five hundred ninety four आएगा, मीन्स ये हो जाएगा फाइव हंड्रेड नाइन्टी फोर क्या मीटर क्यूब। तो इतना metre cube of volume must be dug out from this well. Okay, this is your answer. Thank you so much for watching, bye.